RGPV डिप्लोमा के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करने की सीरीज़ के इस वीडियो में हम ईयर 2023 के कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। और आज के इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन पेपर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो इस क्वेश्चन पेपर में जो पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वो है कि C लैंग्वेज में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लूप का उदाहरण नहीं है। मतलब निम्नलिखित ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन लूप का एग्जाम्पल नहीं है। तो फॉर एक लूप का एग्जाम्पल है, वाइल भी एक लूप का एग्जाम्पल है, डू वाइल भी लूप का एग्जाम्पल है, लेकिन इफ़ जो है वो लूप का एग्जाम्पल नहीं है। इफ़ हम यूज़ करते हैं कंडीशंस को चेक करने में, इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इफ़. उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, C लैंग्वेज में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ऐरे को इनिशियलाइज करने का सही तरीका है। मतलब जब हम ऐरे को इनिशियलाइज करते हैं तो ऐरे को इनिशियलाइज करने के लिए कौन सा सिंटैक्स निम्नलिखित में से हम यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए में जो सिंटैक्स है वो देखने में सही लग रहा है। ऑप्शन नंबर बी में जो सिंटैक्स लिखा है वो पूरी तरीके से गलत है। जब भी हम ऐरे वेरिएबल को इनिशियलाइज करते हैं तो हमें ये स्क्वायर ब्रैकेट लगाना ज़रूरी होता है। उसके बाद ऑप्शन नंबर थ्री भी देखने में कुछ कुछ ठीक लग रहा है, लेकिन ऑप्शन नंबर फोर पूरी तरीके से गलत है, क्योंकि जब भी हम ऐरे को इनिशियलाइज करते हैं तो हमेशा हम स्क्वायर ब्रैकेट लगाते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन है जिसमें स्क्वायर ब्रैकेट लगे हुए हैं वेरिएबल के नाम के आगे, तो ये दोनों ऑप्शन ही ठीक लग रहे हैं। लेकिन दोनों ऑप्शन वैसे जब आप सी प्रोग्राम बनाएंगे तो दोनों ही ऑप्शन सही सही रन कर जाएंगे, लेकिन अगर हमें ऑब्जेक्टिव में दोनों ऑप्शन दिए हैं ए और सी, तो दोनों में से जो ज़्यादा सही ऑप्शन है वो ए है। तो इसलिए अगर आपको क्वेश्चन पेपर में ये दोनों एग्जाम्पल मिले तो ये ऊपर वाला एग्जाम्पल जिसमें हम ऐरे का साइज़ भी बता रहे हैं स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, तो वो ऑप्शन ज़्यादा सही है। तो इस क्वेश्चन में हम हमारे लिए जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प printf फंक्शन में फ्लोट संख्या के लिए सही फॉर्मेट स्पेसिफायर है? मतलब फ्लोटिंग पॉइंट नंबर को प्रिंट कराने के लिए हम कौन सा फॉर्मेट स्पेसिफायर यूज़ करते हैं? तो परसेंटेज डी हम इंटीजर के लिए यूज़ करते हैं, परसेंटेज सी हम कैरेक्टर के लिए यूज़ करते हैं फॉर्मेट स्पेसिफायर, परसेंटेज एस हम स्ट्रिंग के लिए यूज़ करते हैं और ये परसेंटेज एफ जो है ये हम यूज़ करते हैं फ्लोटिंग पॉइंट नंबर के लिए, जो कि हमारा क्वेश्चन है। हमारे क्वेश्चन में बोला है कि फ्लोट संख्या को प्रिंट करने के लिए कौन सा फॉर्मेट स्पेसिफायर होता है, तो फॉर्मेट स्पेसिफायर परसेंटेज एफ है, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर सी है और ये इस क्वेश्चन के लिए जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर सी है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से ऑपरेटर द्वारा एक इंटीजर वेरिएबल के मान को एक से घटाया जा सकता है? मतलब ऐसा कौन सा ऑपरेटर है जिससे हम किसी इंटीजर वेरिएबल की वैल्यू को एक से घटा सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए जो है, जो पहला ऑप्शन है, वो लॉजिकल एंड ऑपरेटर है, ये घटाने के लिए यूज़ नहीं होता किसी वेरिएबल के मान को। इसी तरीके से जो ऑप्शन नंबर बी है वो कंडीशनल ऑपरेटर है, ये भी यूज़ नहीं होता किसी वेरिएबल के मान को घटाने के लिए। ऑप्शन नंबर सी में हमारे पास प्लस प्लस ऑपरेटर है, ये भी यूज़ नहीं होता किसी वेरिएबल की वैल्यू को घटाने के लिए। इनफैक्ट ये वेरिएबल की वैल्यू को बढ़ाने के लिए, एक से बढ़ाने के लिए उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी में हमें DecrementOperator दिया है, तो यही वो ऑपरेटर है जो किसी वेरिएबल की वैल्यू को एक से घटा सकता है। इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी है। उसके बाद हमारे पास जो पांचवा और आखिरी क्वेश्चन है वो है कि C लैंग्वेज में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ऐरे के 5वें एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए चलिए पहले हम एक ऐरे ड्रॉ कर लेते हैं और उसमें एक ऐसा ऐरे जिसमें कम से कम 5 एलिमेंट तो हो ही, क्योंकि हमें ऐरे का पांचवा एलिमेंट एक्सेस करने का इंडेक्स बताना है। तो मान लीजिए कि ये एक ऐरे है जिसमें 5 या उससे ज़्यादा एलिमेंट आ सकते हैं। उसके बाद इस ऐरे का नाम है मार्क्स, जो कि हमारे क्वेश्चन में दिया है। तो ये मार्क्स नाम का ऐरे है जिसमें कि स्टूडेंट्स के मार्क्स स्टोर किए जाते हैं। तो अब उसके बाद जो ऐरे होता है उसका जो पहला इंडेक्स होता है वो 0 होता है, फिर 1, फिर 2, फिर 3, फिर 4, फिर 5।
अब ये हो गया ऐरे के इंडेक्स और यहाँ पे कुछ एलिमेंट होंगे। तो यहाँ पे पहला एलिमेंट होगा ऐरे का, यहाँ पे दूसरा एलिमेंट होगा, यहाँ पे तीसरा एलिमेंट होगा, यहाँ पे चौथा और यहाँ पे पांचवा। अब हम क्वेश्चन को फिर से समझते हैं कि C लैंग्वेज में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ऐरे के 5वें एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए उपयोग किया जाता है। अब इस ऐरे का हमें पांचवा एलिमेंट एक्सेस करना है, तो इस ऐरे का पांचवा एलिमेंट कौन है? ये है। तो पांचवें एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए हमें इंडेक्स 4 को एक्सेस करना पड़ेगा और इंडेक्स 4 को एक्सेस करने का जो सिंटेक्स होता है वो होता है ऐरे का नाम। तो ऐरे का नाम हमारा क्या है? मार्क्स नाम का हमारा ऐरे है। फिर स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वो इंडेक्स जहाँ पे हमारा एलिमेंट है, तो कौन सा इंडेक्स है? 4। तो ये 4 वाले इंडेक्स का एलिमेंट हमें एक्सेस करना है क्योंकि 4 वाले इंडेक्स में पांचवा एलिमेंट है। तो अब हम ऑप्शंस देख लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए में हमें दिया है मार्क्स और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर 5 इंडेक्स, तो जो कि सही ऑप्शन नहीं है क्योंकि अगर हम 5 इंडेक्स एक्सेस करेंगे तो हम छठवें एलिमेंट को एक्सेस कर रहे हैं, जो कि जो कि इस ऑप्शन के लिए हमारी रिक्वायरमेंट नहीं है। उसी तरीके से अगर मार्क्स 6 करेंगे तो हम सातवां एलिमेंट एक्सेस कर पाएंगे, तो ये भी ऑप्शन गलत है। उसके बाद ऑप्शन सी है, ऑप्शन सी जो कि है हमारे आंसर के साथ मैच कर रहा है, तो ये ऑप्शन सही होना चाहिए। और उसके बाद ऑप्शन नंबर डी है जो कि पूरी तरीके से गलत है क्योंकि यहाँ पे ऐरे के नाम के बाद इंडेक्स की जगह अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए हैं, ये कुछ नाम लिखा हुआ है जो कि पूरी तरीके से गलत है। यहाँ पे हमें ऐरे का इंडेक्स बताना है जो कि डिजिट्स में है, तो ये ऑप्शन पूरी तरीके से गलत है। तो ए गलत है, बी भी गलत है और डी भी गलत है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन के लिए जो हमारा सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन पेपर के ये 5 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस थे जो हमने आज इस वीडियो में सॉल्व किए। उसके बाद जब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तो हम इस क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन नंबर 2 का ऑप्शन नंबर ए सॉल्व करेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।